नमस्कार स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल eGyan में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम लोग जो स्टार्ट कर रहे हैं वो है bryophytes. स्टार्ट भी कर रहे हैं और ख़त्म भी करेंगे। और ये है plant kingdom का पार्ट थ्री, मतलब plant kingdom का लेसन थ्री है, लेक्चर थ्री है। और इसमें जैसा कि पिछले दो क्लासेस हुआ जिसका कि इम्पोर्टेंट है हमारे एग्जाम में, उसे क्वेश्चंस धड़ल्ले से रहता है, बहुत सारा क्वेश्चंस रहता है, वैसे ही इससे भी क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में बहुत सारा रहता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम्स के लिए। सो स्टूडेंट्स, जल्दी से अपने अपने ग्रुप्स में शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट जुड़ सके और सभी को बेनिफिट हो सके। ठीक है स्टूडेंट्स, स्टार्ट कर दें हम लोग। लास्ट क्लास तक में अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है, if you have, if you have any query till the last class then you can ask now. अगर लास्ट क्लास तक में तुम्हें किसी को कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकते हो students. No problem, let us move. This is Tribhuwan Kumar Bhartiya, BSc in biotechnology, MSc in zoology, BEd, MEd, biology teacher in VVHSS, government of Assam, North, NET three times qualified, SET North East qualified, more than ten years of teaching experiences, three books on environmental education for government of Assam, twelve research papers in international journals. और इसके अलावा और कुछ जानना है तो गूगल स्कॉलर या गूगल क्रोम में डालो मेरा नाम tribhuwan Kumar Bhartiya, बहुत कुछ बताएगा गूगल। ठीक है, तो हम लोग का आज जो बारी है वो ब्रायोफाइटा। हम लोग इसके पहले तक देख चुके हैं algae, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा का बहुत कुछ बहुत छोटा हुआ करता था जिसे कि हम लोग उतना नहीं देखे थे, बहुत सारे को देखे थे। लेकिन जो ब्रायोफाइटा है, तो ब्रायोफाइटा का बहुत सारा प्लांट्स और जो भी इसका ऑर्गेनिज्म्स है हम लोग ज़्यादातर देखे हुए हमारे आसपास में प्रेजेंट है। पार्टिकुलरली जो डिगबोई में रहने वाला स्टूडेंट है, असम में रहने वाला, because we are in Digboi area belongs to the tropical rain forest, और तो यहाँ पर बहुत सारा अवेलेबल है। ये जो फिगर्स देख रहे हो, देख के ही पहचान में आ रहा होगा तुम लोगों को कि ये है ब्रायोफाइटा नाम है। ऐसे तुम लोग इसको अलग-अलग नाम से जानते हो। और सिर्फ ये असम में ही नहीं, इंडिया के प्रत्येक कॉर्नर में है। मैं इस प्लांट्स को हरियाणा में भी देखा हूँ, दिल्ली में भी देखा हूँ, और साथ ही साथ बिहार और यूपी में तो रहता ही है क्योंकि असम का पड़ोसी है। रोड किनारे या डैम्प प्लेसेस पे आसानी से नज़र आ जाता है। ये डैम्प जहाँ पर कि गीला जगह है या शेडी एरिया से बिलोंग करता है, मॉइस्ट एरिया से बिलोंग करता है। माय फ्यूचर डॉक्टर्स बता दूं कि ये जो प्लांट है, ये प्लांट नॉर्मली पानी के आसपास वाले एरिया में ही रहता है, क्योंकि इसको लाइफ टाइम में पानी में जाना पड़ता है फॉर द रिप्रोडक्शन पर्पस। जैसे कि फ्रॉग्स है ना, तो फ्रॉग्स को रिप्रोडक्शन करने के लिए, अंडे देने के लिए पानी में जाना पड़ता है, वैसे ही ब्रायोफाइटा को भी पानी में ही इसका रिप्रोडक्शन साइकिल कंप्लीट होता है। देयरफॉर जैसे कि फ्रॉग्स को हम लोग एम्फीबिया कहते हैं, वैसे ही ब्रायोफाइटा भी plant kingdom का एम्फीबियंस कहलाता है। That is the amphibians of the plant kingdom. ऐसे ही स्टूडेंट्स तुम लोग इसको क्लास 9-10 में भी पढ़ के आए हो, लेकिन अब इसे थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में हम लोगों को देखना है, ठीक है। Let us move. तो हम लोग ऑलरेडी इसको देख चुके हैं, क्लासीफाई कर चुके हैं, फिर भी यहाँ पर एक थोड़ा सा ब्रीफ में एक बार फिर से देख लेते हैं, क्योंकि अभी जो पढ़ेंगे इसका ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है। तो हम लोग ओवरऑल कहें तो प्लांटी को, plant kingdom को दो पार्ट में डिवाइड किए, एक है क्रिप्टोगैमी और दूसरा है फेनिरोगैमी। क्रिप्टोगैमी हम लोग उसे कहेंगे जिसमें जो रिप्रोडक्टिव साइकिल है, जो फ्लावर्स होता है वो ओपन नहीं होता और अंदर अंदर ही सारा काम हो जाता है। बोले तो उसमें फ्लावर्स नहीं खिलता, ओपनली वो मैरिज नहीं करता, therefore that is known as the hidden marriage, that is cryptogamy. And दूसरा जो है फ्लोरे फैनेरोगैमी, यहाँ पर फ्लावर भी खिलता है, पॉलिनेशन भी होता है और ट्रांसफर भी होता है, फर्टिलाइजेशन भी होता है और सीड का तो फॉर्मेशन हो गई। इसे इसको फेनिरोगैमी कहते हैं। क्रिप्टोगैमी में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। थैलोफाइटा जिसमें कि क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी हम लोग ऑलरेडी डन कर चुके हैं, तो सो थैलोफाइटा कंप्लीटेड। आज जो बारी है वो है हम लोग का ब्रायोफाइटा का, और कल जो देखेंगे हम लोग टेरिडोफाइटा देखेंगे, फिर जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। तो ब्रायोफाइटा को मेन रूप से दो पार्ट में डिवाइड किया गया, दो क्लासेस में, liverworts and mosses. Liverworts and mosses. तो हम लोग देखते हैं एक एक करके। First of all general characteristics of bryophyte. Bryophyte का जनरल कैरेक्टर्स क्या है उसी के आधार पे हम लोग आगे निकलेंगे, फिर उसको क्लासीफाई करेंगे अलग-अलग क्लासेस में। सबसे पहले फाउंड इन, पेन का कलर बदलना पड़ेगा सबसे पहले क्योंकि ये है रेड कलर में ही लिखा, now it is right. Found in moist, shady, damp and humid places, जैसा कि अभी बताया जो भींगा हुआ जगह है, moist places. Aryan Roy, I am fine and you. Found in moist, shady, damp and humid places, जो भींगा हुआ मॉइस्ट एरिया है वहां पर होता है, जो छायादार प्लांट्स वगैरह के नीचे में रहता है या जहां पर कि धूप कम जाता है वहां पे होता है। डैम्प सोइल जो हमेशा भींगा हुआ रहता है वहां पर होता है, या ह्यूमिड प्लेसेस जैसे कि आसाम, यहाँ पर मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है एयर में, तो यहाँ पर तो धड़ल्ले से मिलता है और आसानी से मिलता है, बहुत ही ज़्यादा मिलता है। Okay, first group of plants to colonize the land, ये जो ब्रायोफाइट है, क्योंकि यहीं से, क्योंकि इसे हम लोग एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom बोल रहे हैं, राइट, तो यही ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि पहली बार धरती पर आया।
Algae तक तो ऐसा था जो कि समुद्र और पानी के बारे में ही पढ़े ना, किसी को देखे कि this is a terrestrial organisms, definitely no. यहाँ पर प्लांट्स में जो सबसे पहले धरती पर आया ना वो ब्रायोफाइट था। Okay, amphibians of plant kingdom because they need water for fertilization. यहाँ पर जो ट्रांसफर होगा ना मेल गैमेट का फीमेल गैमेट तक, वो ट्रांसफर होगा थ्रू वाटर, और इसीलिए इसको एम्फीबियंस plant kingdom कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर पानी का जरूरत कभी तो पड़ा ना। जैसे कि फ्रॉग वगैरह को भी रिप्रोडक्शन करने के लिए पानी में जाना पड़ता है, भले वो धरती पर रहे, वैसे ही इसे भी धरती पे रहे बट जाना पड़ता है पानी में, मतलब इसको पानी चाहिए ट्रांसफर करने के लिए ग्रेन्स को, पॉलन ग्रेन्स जिसको हम लोग मेल गैमीट्स कहेंगे इसमें। So do not grow very tall as they have no vascular tissue. ये बहुत लंबा ग्रो नहीं करेगा क्योंकि ये वेस्कुलर टिश्यू इसमें नहीं प्रेजेंट होता है, मतलब जाइलम फ्लोएम ये सब नहीं प्रेजेंट रहता है, इसीलिए बहुत बड़ा नहीं होता, छोटा सा रहता है। क्योंकि तुमको पता है एसेंट ऑफ से प्लांट फिजियोलॉजी में पढ़े थे हम लोग, आ, आगे चल के पढ़ेंगे डिटेल में, एसेंट ऑफ से पढ़े होगे तुम लोग क्लास नाइन टेन में, लेकिन जो नहीं भी पढ़े टेंशन नहीं लेने का, हम लोग इसी क्लास में पढ़ेंगे प्लांट फिजियोलॉजी में। तो उसमें क्या देखना है कि एसेंट ऑफ सेप होता है थ्रू रूट प्रेशर, ठीक है, और किसके थ्रू पास होता है, जाइलम एंड फ्लोएम। तो भैया इसमें जाइलम फाइलम फ्लोएम है ये नहीं, रूट है ही नहीं, तो रूट प्रेशर कहाँ से क्रिएट होगा? रूट लाइक स्ट्रक्चर है जिसे हम लोग राइजोइड बोलेंगे, बट नॉट रूट, इसीलिए रूट ही नहीं तो रूट प्रेशर ही नहीं। Do not grow very tall as they have no vascular tissue. Done. Dominant phase of plant body is the gametophyte and the sporophyte is born on the gametophyte. इसका जो डोमिनेंट फेज है जो कि ज़्यादा देर तक रहता है, ज़्यादा समय तक रहता है लाइफ टाइम में, वह है गैमेटोफिटिक स्टेज। और जो स्पोरोफिटिक स्टेज, गैमेटोफिटिक क्या बताए थे, एन, ओके, और स्पोरोफिटिक टू एन। तो यहाँ जो स्पोरोफिटिक स्टेज बनेगा वो गैमेटोफिटिक के ऊपर ही डिपेंडेंट रहेगा और उसी के ऊपर ग्रो करेगा। अभी चल के हम लोग देखेंगे कैसे, मतलब ये इसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस ज़्यादा समय के लिए नहीं है, इसीलिए इसको हम लोग, इसमें जो लाइफ साइकिल होगा हैप्लॉइड लाइफ साइकिल होगा। ओके, नाउ सी, यहाँ पर डायग्राम नहीं शामिल किया गया। रिप्रोडक्शन ओवरऑल कहें तो इसमें दो प्रकार का रिप्रोडक्शन होगा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। आ, पेन कलर बदलने का, हम्म, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगा? Fragmentation, gemmae, regeneration, adventitious branches and protonema के द्वारा होगा। ऐसे ये सारा चीज हम लोग जब जिसमें रिप्रोडक्शन पढ़ रहे थे वहां पर देखे थे, लेकिन फिर भी एक बार फिर से देखेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में sexual reproduction is oogamous type, loogamous लिख दिया, एल नहीं होगा, oogamous type. Male and female sex organs are antheridia and archegonia respectively, मतलब इसमें जो मेल ऑर्गन होगा एंथ्रीडिया होगा और फीमेल सेक्स ऑर्गन जो होगा वो आर्किगोनिया होगा, देखेंगे अभी। And sex organs are jacketed and multilayered, और इसका जो सेक्स ऑर्गन होगा वो जैकेटेड होगा, जैकेट बना रहेगा और मल्टीलेयर्ड होगा। नाउ सी, Antheridium and archegonium. Antheridium जो होगा ये बायफ्लेजिलेटेड एंथ्रोजॉइड होगा इसमें, और आर्किगोनियम प्रोड्यूसेस सिंगल एग, इसमें सिंगल एग एन रहेगा। ओके, मतलब एंथ्रोजॉइड, बायफ्लेजिलेट एंथ्रोजॉइड का फॉर्मेशन होगा और कई सारा होगा। आर्किगोनियम में सिर्फ एक ही एग होगा, जैसे कि ह्यूमन बींग्स में हम लोग पढ़े थे। ओके, तो यहाँ पर क्या है, वाटर नीडेड होगा, किस लिए, फॉर फर्टिलाइजेशन, पानी की जरूरत पड़ेगा। जायगोट जो बनेगा वो टू एन होगा और sporophyte stage two N that is parasitic on gametophyte होगा, क्योंकि ये गैमेटोफाइट के ऊपर ही डेवलप करेगा। सम सेल्स अंडरगो मियोसिस, और इसका जो कुछ सेल होगा वो मियोसिस करेगा और स्पोर्स का फॉर्मेशन करेगा, और यही जर्मिनेट होके स्पोर गैमेटोफिटिक स्टेज का फॉर्मेशन कर देगा। You can see here bryophytes जो है लिवरवर्ट्स और मॉसेस, ये दो एग्जाम्पल से है हमें इसका। तो लिवरवर्ट्स इसीलिए कहते हैं, इसका स्ट्रक्चर तुम लोग देख सकते हो, लीवर लाइक स्ट्रक्चर है यहाँ पे, और मॉसेस में थोड़ा सा ऊपर की ओर बढ़ता है और कैप्सूल, कैप्सूल सीटा वगैरह का फॉर्मेशन होता है। तो जो पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पे वो देखना है हम लोग को लिवरवर्ट्स। ओके, क्या है, grow in moist area, liverwort जो होगा मॉइस्ट एरिया में डेवलप करेगा। Plant body is thallus like, not differentiated into stem, leaves and root. ये रूट स्टेम लीव्स में डिफरेंशिएटेड नहीं होगा, थाइलॉइड बॉडी होगा। Okay, thallus is dorsoventrally flat and is attached to the substratum. ये डोर्सोवेंट्रली फ्लैट होगा इस तरीके से, इधर भी चपटा इधर भी चपटा, ठीक है, डोर्सल भी चपटा वेंट्रल भी चपटा, उल्टा बोल दिया क्या, डोर्सल भी चपटा वेंट्रल भी चपटा, ये फ्लैट होगा और सबस्ट्रेटम से अटैच्ड होगा, ठीक है। नाउ रिप्रोडक्शन इन लिवरवर्ट्स, तो इसमें दो प्रकार का रिप्रोडक्शन होगा, नंबर वन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और number two sexual reproduction. Asexual reproduction कैसा होगा, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होगा बाय फ्रेगमेंटेशन। जैसे फ्रेगमेंटेशन ये नॉर्मली फेवरेबल कंडीशंस में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होगा। क्या होगा यहाँ पे, नॉर्मल फेवरेबल कंडीशन है, ये दो तीन टुकड़े में, जैसे कि मान लो ये लिवरवर्ट्स है, ये दो तीन टुकड़े में टूट गया, प्रत्येक टुकड़ा न्यू थैलस का फॉर्मेशन कर देगा। उसके बाद क्या है, formation of gemmae that is green muscular asexual buds. ये जिम्मी, ये बीच में प्लांट्स में जिम्मी लाइक कंडीशन का फॉर्मेशन होगा, ये जो देख रहे हो इस तरीके से। और ये एसेक्सुअल बर्ड है जो कि, अ, ग्रीन मल्टीसेलुलर एसेक्सुअल बर्ड है, जो कि आगे चल के ये टूट जाएगा प्लांट से, और प्लांट से टूटने के बाद एक न्यू प्लांट न्यू थैलस का फॉर्मेशन कर देगा, that is the gemmae. Now coming to the sexual reproduction in the liverworts. क्या होगा इस तरीके से यहाँ पर, आ, ये है राइजोइड्स, नीचे में देख रहे हो ये मेल स्ट्रक्चर एंथ्रीडियम या एंथ्रीडियल हेड इसको कहेंगे, ये जो देख रहे हो, और ये दूसरा साइड में जो है आर्किगोनियल हेड है, ये अपोजिट है। मेल जो है कुछ इस तरीके से बना हुआ और फीमेल है इस तरीके से, तो ये आसपास में होगा और इस तरीके से गैमेट का ट्रांसफर हो जाएगा मेल गैमेट का, क्योंकि फीमेल है ऐसे और मेल है ऐसे, इस तरीके से जाएगा और एंड बाय बायफ्लैजेलेट एंथ्रोजोइड या गैमीट का ट्रांसफर होगा और वहां पर फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, राइट। सी अब यहाँ पर क्या है, एंथ्रीडियम आर्कीगोनियम, देख लो यहाँ पे ये है आर्कीगोनियम वाला पार्ट, ये है एंथ्रीडियम वाला पार्ट, है ना। इसके अपर सरफेस से यहां से रिलीज होगा एंथ्रीडियम से स्पर्म का, और आर्कीगोनियम नीचे की ओर डाउनवर्ड फेसिंग है और एंथ्रीडियम है अपवर्ड फेसिंग। इस तरीके से आपस में फर्टिलाइजेशन हो जाएगा सट के। ये जो देख रहे हो यहाँ जो फोटो देखे थे ये अलग अलग था, इधर भी प्लांट्स ऐसे ही बना हुआ रहेगा, ये अलग नहीं होगा, ऐसा ही प्लांट्स रहेगा मेल में और फीमेल में। तो यहाँ पर जो देख रहे एक ही जगह है, नज़दीक में सटेगा और हो जाएगा ट्रांसफर। क्या क्या अब यहाँ पर बायफ्लैजेलेट एंथ्रोजोइड्स का फॉर्मेशन करेगा एंथ्रीडियम, और आर्कीगोनियम प्रोड्यूसेस सिंगल एक, एक ही एक रहेगा आर्कीगोनियम के अंदर में। तो क्या है, water needed for fertilization, zygote to an sporophyte to an parasite on gametophyte and some cells undergo meiosis to form the sperm. यहाँ पर रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्शन इन लिवरवर्ट्स का डिटेल फोटो देख लो, फिगर के साथ यहाँ पर दिखलाया गया है लिवरवर्ट्स लाइफ साइकिल। क्या देख रहे हो यहाँ पर, ये आर्कीगोनियम है, आर्कीगोनियम में एग है, एक एग है जिसमें कि आर्कीगोनियम में एंथ्रीडियम से बायोफ्लैजेलेट एंथ्रोजोइड आया, फर्टिलाइजेशन करके एम्ब्रियो का फॉर्मेशन करता है, राइट। ये एम्ब्रियो में स्पोर्स है, ये स्पोर्स में सीटा का फॉर्मेशन होगा और स्पोरेंजियोफोर, और इस तरीके से ये उसी जगह राइजोइड्स का फॉर्मेशन करके इस तरीके से ग्रो करके एक न्यू थैलस का फॉर्मेशन कर देगा। डन। अब यहाँ पर जो एंथ्रीडियम और आर्कीगोनियम का फॉर्मेशन होगा, इसके पहले वाला पेज में हम ब्लैक एंड व्हाइट फिगर देखे थे, इसलिए शायद तुम्हें समझ में अच्छे तरीके से नहीं आया। लेकिन यहाँ पर देखो opening archegonium, antheridium opening upward, archegonium opening downwards, दोनों में आसानी से फर्टिलाइजेशन होना है और इस तरीके से इसका लाइफ साइकिल चलता है। Now coming to the second types, second class of the bryophyte, that is a mosses. क्या होता है मॉसेस? ये भी, अ, एंथ्रीडी, तुम लोग जो bryophytes में जो लिवरवर्ट्स को देखे थे वो नॉर्मली प्लांट के ऊपर सबस्ट्रेटम से चिपका हुआ रहता है, पत्थरों के ऊपर। लेकिन तुम तो देखे हो आसाम में भी और हर जगह अवेलेबल रहता है, काई जैसा जो स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है डैम प्लेसेस पे, खास करके आसाम में तो हर जगह हो जाता है, दीवारों पे भी, नीचे में भी, नाला के बगल में भी। लेकिन और दूसरे जगह जैसे राजस्थान हरियाणा सब में थोड़ा ड्राई सीजन रहता है ज़्यादा, लेकिन रेनी सीजन में ऐसा वाल वगैरह के ऊपर फॉर्मेशन हो जाता है। देखे होंगे सभी कोई जो राजस्थान से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट्स हो। तो ये है यहाँ पर मॉसेस जो कि थोड़ा सा बड़ा होता है और बिग साइज का होता है, वो भी उतना बड़ा नहीं, इतना सा बड़ा होगा, देखे होगे तुम लोग। ये फिगर देख के तुम्हें आइडिया मिल रहा होगा। मेरे पीछे चलो मैं थोड़ा सा हट जाता हूँ, मेरे से ढक जाता है, जो भी इस कॉर्नर में होता है ना, इस कॉर्नर में मेरे से ढक जाता है क्योंकि मैं वहीं पर खड़ा रहता हूँ।
देख लिए, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इन बंगाली इट कॉल्ड शूला। ओके, बंगाली में इसे शूला कहा जाता है। Good. Mosses are small plants that forms dense green clumps और mats in damp और शेडी लोकेशंस। जो भींगा हुआ डैम्प या शेडी लोकेशंस है वहां पर मैट लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करता है, काफी एकदम बारीकी से रहता है और काफी डेंस रहता है, मतलब देख के बड़ा शानदार लगता है, लेकिन जब जाओगे तो बड़ा बुरा लगेगा देख के, मतलब फील करने में थोड़ा बुरा लगता है। The individual plants are usually composed of simple leafy structures attached to an erect stem. यहाँ पर जो, अ, इंडिविजुअल प्लांट्स है ये सिंपल लीफी स्ट्रक्चर होगा जो कि एक छोटा सा इरेक्ट स्टेम से कनेक्टेड रहेगा। ये जो देख रहे हो ऊपर की ओर गया हुआ है, हाँ, डेवलप फ्रॉम ए स्पोर, इसमें जो प्रोटोनीमा है इस तरीके का स्ट्रक्चर स्पोर से फॉर्मेशन होगा, develop from a spore and green filamentous stage, और ये जो है ग्रीन फिलामेंटस स्टेज होगा। This is a protonema. अब ये जो प्रोटोनीमा अलग अलग ग्रो किया है इसी में लीफी स्टेज का फॉर्मेशन होता है। So leafy stage develop from secondary protonema as a lateral bud. तो ये जो सेकेंडरी प्रोटोनीमा है, पहला जो डायरेक्टली स्पोर से बना वो प्राइमरी प्रोटोनीमा हो गया। अब इसी में कई सारा बनता चला जाता है जो कि सब जो बना नया नया ये हो गया सेकेंडरी प्रोटोनीमा, और इसी सेकेंडरी प्रोटोनीमा से लेटरल बड के फॉर्म में फॉर्मेशन हो जाता है, आ, लीफी स्टेज, जो कि मल-, जिसमें कि मल्टी सेलुलर राइजोइड्स होगा with oblique septa. Oblique septa कैसे, जैसे ये है मान लो कि, आ, इसका थैलस, तो इसमें सेप्टा कुछ इस ढंग से होगा ऑब्लिक साइड से, ठीक है, इसे ऑब्लिक सेप्टा रहेगा इसके राइजोइड्स में। And it bear sex organs, और ये जो लीफी स्ट्रक्चर है इसी में सेक्स ऑर्गन रहता है, ठीक है। Now coming to the sporophyte. Sporophyte develop from the zygote, मतलब जो स्पोरोफाइट स्टेज है ये जाइगोट से डेवलप करता है। इस जगह पे यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ, डन, एंड इसी से ये डेवलप कर गया। तो जो लंबा स्ट्रक्चर है इसे स्टॉल कहेंगे और ऊपर वाले को कैप्सूल कहेंगे। तो ये जो ऊपर वाला एरिया है यही है स्पोरोफाइट स्टेज, और नीचे में जो ग्रीन लाइक स्ट्रक्चर है this is the gametophyte stage. Okay, sporophyte is dependent on the gametophyte for nutrition, क्योंकि अपना इसका एग्जिस्टेंस नहीं है, ये गैमेटोफिटिक प्लांट के ऊपर ही डेवलप कर रहा है, इसलिए उसके ऊपर फुल्ली डिपेंडेंट होगा, हम लोग कह सकते हैं ये उसके ऊपर एक तरह से पैरासिटिक कंडीशन में। अब ये जो, अ, स्पोरोफिटिक स्टेज है ये तीन फेज में डिवाइडेड है, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। तो यहाँ जो अटैच्ड है ना गैमेटोफाइट से, इसको हम लोग फुट कहेंगे। उसके बाद जो लंबा स्ट्रक्चर है, अ, स्टॉक जिसे हम लोग कहते हैं वो सीटा कहलाता है, और सबसे ऊपर के एरिया में जो प्रेजेंट है उसे हम लोग कैप्सूल कहेंगे। सो ओवरऑल अगर हम मॉसेस का, अ, रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो दो प्रकार का, एक होगा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दूसरा होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन।
पहला वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय फ्रेगमेंटेशन, टुकड़ों में टूटेगा फेवरेबल कंडीशन में और न्यू थैलस का फॉर्मेशन कर देगा। और उसके बाद क्या होगा, budding in secondary protonema, secondary protonema में बड का फॉर्मेशन होगा और न्यू प्लांट का फॉर्मेशन कर देगा, ऐसे होता है। सो लीफी गैमेटोफाइट में हम लोग आते हैं, वेजिटेटिव तो देख लिए, अब ये क्या है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा, अलग अलग ऑर्गन्स इन्वॉल्व होगा, सेक्स गैमीट्स, जो मेल गैमीट का फॉर्मेशन करेगा वो एंथ्रीडियम सेम टू सेम, और जो फीमेल गैमीट का फॉर्मेशन करेगा वो होगा आर्कीगोनियम। तो एंथ्रीडियम कैसा होगा, इसका क्लब शेप्ड होगा, गदा के साइज का, मतलब गला के गदा। अरे रामायण महाभारत में, महाभारत में जो महाभारत में नहीं, रामायण में जो हनुमान के पास रहता था और महाभारत में जो भीम के पास रहता था, डेट इज द गदा, क्लब शेप्ड, ओके। और यहाँ पर जो एंथ्रीडियम होगा, एंथ्रोजोइड बायफ्लैजिलेट एंथ्रोजोइड का फॉर्मेशन करेगा, just opposite to the archegonium. Archegonium क्या होगा, फ्लास्क स्ट्रक्चर होगा with a swollen venter and a long neck, मतलब ये फ्लास्क साइज इधर यहाँ पे बना रहे हैं, ओके, आर्कीगोनियम को फ्लास्क के जैसा है, यहाँ पर ये जो स्वोलन स्ट्रक्चर है और इसका नेक जो है पतला सा है। सुराही देखे हो ना, सुराही जिसमें कि गर्मी के दिन में पानी रखा जाता है, वैसा ही कुछ, okay. Now water needed for fertilization, zygote formation two N, वो जायगोट क्या कर देगा, स्पोरोफाइट टू एन का फॉर्मेशन करेगा। इसमें से कुछ cells undergo meiosis and form the protonema, okay. Now you can see the life cycle of the moss. यहां पर मॉस का लाइफ साइकिल है, ये देखो मॉस का फॉर्मेशन हुआ, इसमें स्पोरेंजियम का फॉर्मेशन हुआ, फिर स्पोर का फॉर्मेशन हुआ, मियोसिस हुआ और यहाँ से स्पोर डिस्पर्सल हो गया, स्पोरोफाइट स्टेज। स्पोर से यंग प्रोटोनीमा का फॉर्मेशन होगा, यंग गैमेटोफाइट स्टेज, सेकेंडरी जो होगा वहां पर। अब यहाँ पर एंथ्रीडियम और आर्कीगोनियम का फॉर्मेशन, ये हो गया एंथ्रीडियम, ये हो गया आर्कीगोनियम, जिसमें एक एग है, इसमें स्पर्म आएगा, फर्टिलाइजेशन करेगा कहाँ पे, वेंटर के अंदर में, फिर से गैमेटोफिटिक स्टेज का इस तरीके से चलता है मॉस का लाइफ साइकिल। तो यहाँ पर क्या है, डोमिनेंट फेज है गैमेटोफिटिक स्टेज, ज़्यादा समय तक रहता है गैमेटोफिटिक। ठीक है बच्चों, तो यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकते हो। बिल्कुल आर्यन रॉय, हनुमान जी का गदा। तो इससे आगे के लिए अगला दिन हम लोग का चलेगा टेरिडोफाइट, ये ब्रायोफाइट था, अगला दिन टेरिडोफाइट होगा। तो अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो, जो बाद में रिकॉर्डिंग देख रहे हो, तो नीचे डिस-, कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करके पूछ सकते हो, ये नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है Telegram Group का, उस ग्रुप में शामिल हो जाओ। ये सारा पीडीएफ वहाँ पर भी दिया जाता है, प्लस वहाँ पर और भी बहुत सारे स्टूडेंट है जिससे कि तुम लोग क्वेश्चंस की डिस्कशन कर सकते हो या कहीं पर कुछ प्रॉब्लम है क्वेश्चन पूछ सकते हो और मैं कोशिश करूँगा तुम लोगों का जवाब देने का। ओके स्टूडेंट्स, तो माय फ्यूचर डॉक्टर्स, हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में। Okay, bye bye and good night.